Everyone this is Swastik and you are watching collegeguide. देखो यार, मेरे पास एक कमेंट आया था, मुझे लगा कि ये जो प्रॉब्लम है ये बहुत सारे बच्चों की प्रॉब्लम होगी, इसलिए मैं इसके ऊपर एक अलग वीडियो बना रहा हूँ। इसमें पूछा था नीतीश कुमार गुप्ता जी ने कि सर spot admission के लिए मैं कोई भी सब्जेक्ट लेने को तैयार हूँ, बट मुझे कॉलेज आरएसएस मोकामा चाहिए, क्या मिल सकता है सर, प्लीज़ रिप्लाई। हाँ, तो आज इसी विषय पे हम बात करेंगे कि spot admission में आपको एडमिशन लेना है तो आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है, ठीक है, आपको कौन सा college मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। बने रहिए वीडियो में ताकि ताकि आपको सारी अपडेट्स मिलती रहे। अच्छा, इससे पहले कि मैं आपको आगे की जानकारी दूँ, मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आपके सारी Patliputra University से रिलेटेड जो अपडेट्स होती हैं, बिहार बोर्ड से रिलेटेड अपडेट्स होती हैं, मैं कोशिश करता हूँ कि टाइम टू टाइम आपको देता रहूँ। तो अपडेट्स से बने रहने के लिए, अपडेट्स के साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो चलो अब बात करते हैं spot admission राउंड के बारे में, ठीक है। सबसे पहला सवाल कि स्पॉट राउंड है क्या, ठीक है। रुको मैं आपको ब्लैंक पेज पे ले जाता हूँ, वहाँ पे आपको सब समझाऊंगा बढ़िया से। तो देखो, स्पॉट राउंड के बारे में सबसे पहले जानकारी लेने से पहले देख लो क्या क्या होता है। सबसे पहले आपका निकलता है first merit list. Okay, first merit list में मान के चलो किसी बच्चे का नाम नहीं आता है, नाम अगर नहीं आया तो फर्स्ट merit list का काम उसका वहीं ख़त्म। फिर स्पॉट फर्स्ट merit list के बाद निकलेगी Second merit list, ठीक है। और Second merit list में बच्चे का मान के चलो किसी का नाम आ गया, लेकिन वो सोच रहा है कि भाई मुझे अब यहाँ पे एडमिशन नहीं लेना है, मैं काम करता हूँ Slide up कर लेता हूँ, ठीक है। तो उसका सेकंड लिस्ट से नाम गया, ठीक है। फिर उसके बाद जब निकली थर्ड merit list, क्योंकि सेकंड लिस्ट में उसने पहली बार Slide up इस्तेमाल किया था इसलिए उसका थर्ड merit list में आ गया। Slide up का ऑप्शन आपको एक ही बार मिलेगा, ये मैंने बता दिया है, ठीक है। अब सेकंड merit third merit list में जो college उसको मिला है, एक college अलॉट कर दिया गया है, मोस्टली थर्ड merit list में आपको college अलॉट कर दिया जाता है, ठीक है। तो थर्ड merit list में जब आपको college अलॉट किया, आपका कहना है कि भाई साहब मुझे ये college पसंद नहीं है, क्या मुझे स्पॉट राउंड में जाना चाहिए? तो देखो, ऐसे ही स्थिति में कोई बच्चा मान के चलो किसी कारणवश ना एडमिशन पोर्टल पे जा कर के अपना नामांकन करवा पाया, ना किसी कुछ भी और कोई काम कर पाया, ठीक है। तो वैसी स्थिति में किसी भी बच्चे का साल बर्बाद ना हो, इसलिए सरकार की तरफ से या जो भी कहो प्रशासन की तरफ से, सिस्टम की तरफ से एक प्रोसेस शुरू किया गया है जिसको कहते हैं spot admission, स्पॉट राउंड, ठीक है। स्पॉट यानी ऑन द स्पॉट, उस टाइम आपको वहाँ पर उपस्थित होना होगा और बताना होगा कि भाई मेरे को इसमें ये सब्जेक्ट में एडमिशन चाहिए। स्पॉट राउंड ऑनलाइन होता है या ऑफलाइन? देखो, स्पॉट राउंड पिछले साल तक तो ऑफलाइन होता था, ठीक है, मतलब कि आपको college जाना होता था और वहाँ जा कर के आपको फॉर्म भरना पड़ता था, ठीक है। लेकिन क्योंकि इस साल की परिस्थितियाँ कुछ अलग हैं तो हो सकता है कि स्पॉट राउंड भी जैसे कि ऑनलाइन कर दिया जाए, ठीक है। लेकिन चांसेस कम है क्योंकि ऑनलाइन करने के कारण हो सकता है आपको कई कॉलेजेस में जाना पड़े, क्योंकि स्पॉट राउंड का मतलब है कि आप हो सकता है an college गए, bd college गए, उसके बाद फिर कॉमर्स गए, चार पांच college में आप जाके अपने फॉर्म भरा, तब उसमें से किसी एक में होगा। लेकिन अगर ऑफलाइन में आपको चार पाँच अलग अलग कॉलेज में जाना पड़ेगा, तो उसके हिसाब से अलग अलग अगर यूनिवर्सिटी उपलब्ध करा देती है सुविधा तो आप सभी जगह का फॉर्म एक ही बार भर पाओगे। लेकिन ये अगर ऑनलाइन होता है तो आपको एक ही पोर्टल मिलेगा, आपको उसी पोर्टल पे जा कर के सारा registration कर देना होगा और फिर जिस प्रकार आपने अभी कॉलेज चुना था वैसे ही कॉलेज चुन लेना होगा। लेकिन इसका चांस जो है ऑनलाइन वाला, ये चांस मुझे कम लग रहा है, ठीक है, मेरा ही मानना है कि कम है, आपको ऑफलाइन ही जाना पड़ सकता है। अब बात आई कि स्पॉट राउंड ऑनलाइन ऑफलाइन तो हो गया, स्पॉट क्या है ये भी हमने जान लिया। अब बात है कि स्पॉट में किस हिसाब से आपको कॉलेज दिया जाता है, क्या वो मार्क्स के बेसिस पे आपको कॉलेज देते हैं या फिर क्या वो आपको ये देख करके कॉलेज देते हैं कि आपका नंबर कितना है कितना नहीं, या फिर कुछ और व्यवस्था होता है, ठीक है। तो देखो सबसे पहली बात तो कि स्पॉट राउंड में मोस्टली वो बच्चे बचते हैं जिनका एग्रीगेट जो है मतलब नंबर जो है बहुत कम है, ठीक है, बहुत डाउन है, वैसे बच्चे बच जाते हैं जिनका एडमिशन कहीं नहीं हो पाया वो बच जाते हैं, ठीक है। या फिर ऐसे बच्चे बचते हैं जिनका मार्क्स तो थोड़ा हाई है लेकिन वो उनको जो कॉलेज दिया गया वो उन्हें पसंद नहीं आया, तो वैसे बच्चे बचते हैं, ठीक है, थोड़ा सा मतलब मिड रेंज के बच्चे बचते हैं। तो देखो एडमिशन स्पॉट राउंड में आपका हो जाता है किसी न किसी कॉलेज में, ये कंफर्म है। चार पाँच कॉलेज दिए गए हैं, आपका किसी न किसी में तो स्पॉट राउंड में एक में नहीं होगा, दूसरे में नहीं होगा, तीसरे में तो ज़रूर होगा, समझ रहे हो। तो मतलब स्पॉट राउंड में एडमिशन के लिए कोई टेंशन नहीं है। बात यह है कि स्पॉट राउंड में कंफर्म नहीं रहता है कि आपको फॉर एग्जांपल मान के चलो यहाँ पे तीन कॉलेजेस हैं, college number A, sorry A तो नहीं लिखा है, ये कॉलेज हो गया, ये ए, ये बी, ये सी। तो ये चांस कम है कि आपको अपने मनपसंद कॉलेज में एडमिशन मिलेगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं ए कॉलेज से इंग्लिश में ऑनर्स करूँ, ठीक है, ठीक है, तो हो सकता है ए कॉलेज में सीट उपलब्ध हो तो आपको एडमिशन मिलेगा। अगर सीट उपलब्ध है, मान के चलो तीन सीटें हैं, तीनों भरी हुई हैं, लेकिन तो इसमें ए में आपका एडमिशन होना कैंसिल हो जाएगा, मतलब चांस नहीं मिलेगा। आप चाहते हो कि मैं इंग्लिश ही लूँगा, मैं बी में देखता हूँ, बी में ट्राई कर रहे हैं गए, बी में सिर्फ दो ही सीट है, तो बी में अगर दो सीट है और दो में से दोनों ही सीटें भरी हुई हैं तो फिर आपको बी कॉलेज में भी नहीं मिलेगा। अगर आप चाहते हो कॉलेज सी में, ठीक है, कॉलेज सी में सिर्फ तीन दो सीट है, ठीक है, दो में से एक सीट भरी हुई है लेकिन एक सीट बची हुई है, तो आपको इंग्लिश में आपको मिल जाएगा एडमिशन। ये तरीका है स्पॉट का, ठीक है। लेकिन इन केस मान के चलो कि अगर आप कह रहे हो, एक मेरे पास सवाल आया था कि भैया मैं किसी भी सब्जेक्ट में एडमिशन लेने को तैयार हूँ, ठीक है, मुझे कोई मतलब नहीं सब्जेक्ट क्या मिलता है, तो क्या मैं अगर चाहूँ कि मुझे केवल एक कॉलेज में ही एडमिशन मिले तो क्या मिल जाएगा? हाँ, ये चांसेस हैं, लेकिन इसका मैं कंफर्म नहीं कह सकता कि आपको एडमिशन मिल ही जाएगा। अब ऐसा भी हो सकता है किस्मत बहुत ख़राब निकली तो ए कॉलेज के भी मान के चलो हर सब्जेक्ट में कुछ कुछ सीटें थी, दो तीन सीट थी और हर सब्जेक्ट की सीट भर गई तो आपको उसमें भी एडमिशन नहीं मिल पाएगा, ठीक है। ये बात होती है स्पॉट राउंड की, मतलब आपके हाथ में कुछ नहीं होता, बस किस्मत पे है कि अगर सीट बच गई तो आपका एडमिशन होगा, नहीं बची तो एडमिशन नहीं होगा। हाँ, लेकिन अगर मान के चलो कोई बच्चा रेडी है कि भैया मैं किसी भी एडमिशन लेने को तैयार हूँ, किसी भी सब्जेक्ट में ए टू जेड कोई सब्जेक्ट दे दो मैं किसी में एडमिशन ले लूँगा, तो हो सकता है कि आप जिस कॉलेज में चाह रहे हैं वहाँ पे आपका एडमिशन हो जाए। ये बात होती है स्पॉट राउंड की। लेकिन इसमें भी ये मैं पहले ही बता दे रहा हूँ कि ये सारी बात भी एकदम हंड्रेड परसेंट कन्फर्म नहीं है, क्योंकि अगर मान के चलो सीट ही नहीं रही तो ये आपको एडमिशन नहीं देगा, ये बात है सारी की सारी, ठीक है। अगर सीट रही तो आपको एडमिशन मिलेगा, नहीं रही तो एडमिशन नहीं मिलेगा, ठीक है। दूसरा आपको कॉलेज करना होगा ट्राई। तो स्पॉट राउंड में अगर भर जा रहे हो तो ये बात ध्यान रखना कि एक कॉलेज के भरोसे मत रहना, कम से कम तीन चार कॉलेज में अपना भर देना, ठीक है। तीन चार कॉलेज में भरोगे तो एक दो मान के चलो नहीं हुआ, तीसरा में नहीं हुआ, चौथा में नहीं हुआ, तो पाँचवा में छठा में तो ज़रूर हो जाएगा, समझ रहे हो, ये बात है। तो मुझे आशा है कि स्पॉट राउंड से रिलेटेड आपकी सारी डाउट्स क्लियर हुए होंगे। और कोई सवाल हो तो ज़रूर पूछें और लाइक या डिसलाइक अपने हिसाब से कर लेना। मिलते हैं फिर किसी अगली वीडियो में। Till then stay connected, stay updated with college guide.